नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy M01s vs Infinix Hot 11 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Galaxy M01s में 6.18 इंच जब की Hot 11 में 6.48 इंच की लेंथ मिलती है width की बात करें तो Galaxy M01s में 2.98 inch जबकी Hot 11 में 3 inch की width मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Galaxy M01s में 0.31 inch जबकी Hot 11 में 0.35 inch की थिकनेस मिलती है जो की Galaxy M01s से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, Galaxy M01s में 168 ग्राम्स जबकि Hot 11 में 201 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की Galaxy M01s से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Galaxy M01s में ATFT LCD जबकि Hot 11 में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Galaxy M01s में 19 रेशियो 9 जबकि Hot 11 में 20.5 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Galaxy M01s में 6.2 इंचर्स जबकि Hot 11 में 6.6 इंचर्स मिलती है Display Resolution, Galaxy M01s में 720x1520 और Hot 11 में 1080x2408 मिलता है Screen-to-body Ratio, Galaxy M01s में 80.27 प्रतिशत जबकि Hot 11 में 83.8 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Galaxy M01s में 271 प्रति इंच जबकि Hot 11 में 400 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Galaxy M01s में 2 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Hot 11 की बात करें तो इसमें 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, AI Lens और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में साथ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रन्ट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Galaxy M01S में Power of GE832 जबकि Hot 11 में Mali G52 MC2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Galaxy M01S में MediaTek Helio P22 और Hot 11 में MediaTek Helio G70 मिलता है बात करें RAM की तो, Galaxy M01S में 3GB जबकि Hot 11 में 4GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, Galaxy M01S में 32GB जबकि Hot 11 में 64GB storage मिलती है expandable memory की बात करें तो, Galaxy M01S में up to 512GB जबकि Hot 11 में up to 256GB है operating system की बात करें तो, Galaxy M01S में Android V9.0 Pie जबकि Hot 11 में Android V11 देखने को मिलती है battery, Galaxy M01S में 4000mAh जबकि Hot 11 में 5200mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो, Galaxy M01S में 2 colors जबकि Hot 11 में 4 colors option मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें price की तो, Galaxy M01S 3GB RAM 32GB स्टोरेज के साथ 8999 रूपीस में मिल जाता है और बात करें Hot 11 की तो वो 4GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ 8999 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy M01S में 4, 5A और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Infinix Hot 11 की तो उसमें 5, 5A और 5 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में Hot 11 आगे है Main camera में दोनों phone सेम ही है Front selfie camera में दोनों phone सेम ही है Performance में Hot 11 आगे है दोस्तों अब हम same price में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Moto G60 है, दुसरा Tecno Spark Go 2022 है, तीसरा Samsung Galaxy M02S है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M02 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना